Hello students, this is our next video of fluid mechanics. और इसके ऊपर जब हम बात करेंगे ना फ्लूइड मैकेनिक्स के इस टॉपिक में, this is surface tension जिसको हम आज डिस्कस करने वाले हैं। This is surface tension. बहुत इंटरेस्टिंग और बड़ा इंपॉर्टेंट फिनोमिना है ये लिक्विड्स का, फ्लूइड्स का, ठीक है। तो सरफेस टेंशन की बात जब हम करेंगे तो सरफेस टेंशन सुनेंगे हम क्या है। पहले उसकी थोड़ी सी ऐसी चीज़ें मैं इलस्ट्रेशंस दे रहा हूँ कि हमने, हम, ये हमने इसके बारे में बात की क्यों, क्या चीज़ क्या है ये सरफेस टेंशन, इसके बारे में ज़रा बात करते हैं। This is a property of a surface. कैसे प्रॉपर्टी है सरफेस की, उसको देखना ज़रा। क्या क्या ऐसे फिनोमिना हैं जो हमें देखने को मिलते हैं, जो जिसके, जिससे हमें पता चला कि यार इसको भी स्टडी करना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखना ज़रा प्लीज़। सबसे पहला, सबसे पहली चीज़ अगर आप देखो यहाँ पे, ये ड्रॉप्स जो ये आपने बहुत बार देखा होगा, ऐसे जब भी बारिश होती है या ऐसे कोई ड्यू ड्रॉप्स आपको दिखाई देंगे सुबह, ये, प्लांट्स के ऊपर, आपके पत्तों के ऊपर ऐसे पड़े हुए, तो उनके ये, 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 ये स्ट्रक्चर जो है इसका कैसा है, स्फेरिकल। ये this is spherical in nature, ठीक है। इसकी जो शेप है वो कैसी होती है, स्फेरिकल, नियरली स्फेरिकल होती है। और मैं आपको ये बात बता दूँगा कि ये एग्जैक्टली स्फेरिकल होती, एग्जैक्टली स्फेरिकल होती अगर ग्रेविटी नहीं होती। ग्रेविटी ने इसको फ्लैटन किया हुआ है, समझ आई बात? मतलब एक एक्स्ट्रा फोर्स लगी है इसके ऊपर जिसकी वजह से ये, ये जो स्फीयर है ये फ्लैट हो गया है, नहीं तो अदरवाइज ये परफेक्ट स्फीयर होता अगर ग्रेविटी एब्सेंट होती, ठीक है। मैं आगे जाके आपसे ये भी बात करूँगा कि हम ऐसा भी एक्सपेरिमेंट करेंगे जहाँ पे हम ग्रेविटी को ज़बरदस्ती गायब कर देंगे, आपको बताऊँगा मैं कैसे, ठीक है। ज़बरदस्ती ग्रेविटी को गायब कर देंगे और वहाँ पे हम देखेंगे कि यही ड्रॉप, इसी तरह के लिक्विड्स के ड्रॉप्स, यहाँ तो ये पानी का ड्रॉप है, ऐसे किसी भी चीज़ के ड्रॉप्स अगर होंगे वो स्फेरिकल ही शेप लेते हैं और कोई शेप लेना वो पसंद ही नहीं करते। Yes, my word is very correct कि वो पसंद ही नहीं करते। लिक्विड हमेशा जब भी ड्रॉप्स में पाया जाएगा हर जगह, किसी का भी, हाँ किसी लिक्विड का स्फेरिकल जो है वो बनने की ज़्यादा टेंडेंसी होती है। किसी, अच्छा बड़े ड्रॉप्स में क्यों नहीं स्फेरिकल बनता? बड़े ड्रॉप में इसलिए नहीं बनता क्योंकि फिर बड़े ड्रॉप में मास ज़्यादा हो गया, एमजी ज़्यादा हो गया, तो वो फिर बिखर जाएगा, जैसे सेकंड फिगर में आपको दिखाई दे रहा है। जब आप इस तरह का वाटर लोगे तो वो तो बिखरा हुआ नजर आएगा, लेकिन ये स्फेरिकल नजर आएगा। इसके बारे में हम बात करने वाले हैं आज फर्स्ट। दूसरी बात देखो, ये, ये जो है आपकी ये डक, ये स्विम कर रही है, we call this swim, ये स्विम करती है। लेकिन जो इस तरह से वाटर, ये देखो इस बग को, we call it bug, छोटे छोटे कीड़े जिसमें हम मॉस्किटोज भी होते हैं। और मैं आपको बता देता हूँ मॉस्किटोज की कितना अच्छा फिनोमिना है, आप जरा मेरी बात ध्यान से सुनना। मॉस्किटो, आपने बहुत बार सुना होगा ये बात कि मॉ-, आप कहीं पे भी इस तरह से पानी पड़ा होगा अगर, तो वहाँ पे मॉस्किटोज आके ठहरते हैं, they even breed on the water. तो वो जो मॉस्किटो है ना, वो स्विम नहीं करता वाटर में, याद रखना, वो वाटर के ऊपर चलता है, it literally walks.
समझ रहे हो बात? वो वॉक करता है उसके ऊपर, स्विम नहीं करता। Swimming is like this. Swimming जब भी होती है ना तो बॉडी का कुछ, इसको भी देखो, यहाँ पे भी ये बॉडी फ्लोट कर रही है। फ्लोट करना, स्विम करना, one of the same thing, ठीक है। ये जो फ्लोट कर रही है, आप देख रहे हो क्या, थोड़ा सा पोर्शन जरूर पानी के अंदर घुसा होता है हमेशा। ऐसा कोई स्विमिंग फिनोमिना पॉसिबल नहीं है। ये हम डिटेल में जब मैं आपको प्रॉपर इसके वीडियोस बना के दूँगा ना, अ, फ्लूइड मैकेनिक्स के, उसके अंदर हम ये बहुत डिटेल में बात करूँगा मैं बॉयंसी के बारे में कि कितना पोर्शन अंदर डिप रहता है। आप सिर्फ इतनी बात अभी समझ लो, कोई भी चीज़ मुझे दुनिया की फ्लोट करके बता दो जो सिर्फ ऊपर ही रहे, बिल्कुल भी अंदर डूबे ना, ऐसा कभी नहीं हो सकता। That is not possible. ये बॉयंसी का और फ्लोटिंग का फिनोमिना ऐसा है कि, लेकिन जब हम इसको देखते हैं बग्स को, तो they don't swim, they just walk. इनका कोई वाटर के अंदर, ये अगर ये वाटर का सरफेस है तो इसकी अगर, अगर जो इसकी लेग है जिस, जिसके साथ ये चल रहा है वो बिल्कुल ऐसे चलती है, ऐसे, it doesn't dip, ऐसे होती अंदर घुसी होती तो हम बोलते हैं हाँ यार ये भी फ्लोट कर रहा है। तो ये फ्लोट नहीं कर रहा, ये फ्लोट नहीं कर रहा, ये चलता है इसके ऊपर। तो ये कैसे चल रहा है यार, ये तो पानी के ऊपर चलना, that is not possible. कुछ तो ऐसा है जिसके वजह से, तो वो जो चीज़ है जिसकी वजह से ऐसा हो रहा है, आप जरा समझना आप बात को। देखो मैं आपको बताता हूँ, इस, इस, इस फिगर को देखो, यहाँ पे ये मैंने एक पानी का ऐसे ऐसे करके ड्रॉप आपको शो किया, ठीक है, ये पानी का ड्रॉप आपने शो किया। इस बैलून को मैंने साथ में रखा है ये बताने के लिए कि भाई अगर आपको ये पानी ऐसा दिखाई दे रहा है, ये बिखर क्यों नहीं रहा नीचे की तरफ, ये फैल क्यों नहीं रहा पूरा, इसको किसी ने रोक के रखा है जो मुझे दिखाई नहीं दे रहा। हर चीज़ दिखती नहीं है, ये याद रखना बात, ठीक है, हर चीज़ नहीं दिखेगी, कुछ चीज़ें माइक्रोस्कोपिक लेवल पे ही होती हैं और जो वो नेकेड आई से हम नहीं देख पाते हैं। लेकिन जब फिनोमिनास फील किए गए, जब लोगों ने अंडरस्टैंड किया, इसी को कहते हैं थ्योरेटिकल फिजिक्स। और जब हमने इन चीज़ों को देखा और हमने समझा तो हमने बोला कि यार वाटर की जो सरफेस है ना, it acts like a membrane, it acts like a stretched membrane, मतलब रबर की है, जैसे ये बैलून की है। यहाँ पे तुमने वॉट, इसके अंदर क्या है, हवा, उसको तुमने होल्ड करके रखा हुआ है इसके अंदर, इसके अंदर तुम हवा डालते हो अपने, अ, माउथ के थ्रू, इसके अंदर हवा इंसर्ट करते हो, इंसर्ट करते हो, तो यहाँ पे अंदर प्रेशर पड़ता है इसके ऊपर, इसकी वॉल्स के ऊपर। तो यहाँ पे अगर इसके, इस वाटर को अगर इसने होल्ड करके रखा है, मान लो किसी चीज़ ने जो इसके बाहर है, जो, जो हमें दिखाई नहीं दे रही, इनविजिबल चीज़ जो हमें दिखाई नहीं दे रही, तो उसके ऊपर क्या पड़ रहा है, जैसे इधर, इधर, इधर इस, इस रबर फ्रेम के ऊपर, ये रबर का जो इसका मटेरियल रहता है इसका बैलून का, उसके ऊपर जैसे प्रेशर फील कर रहा है, और अगर ये प्रेशर बढ़ाते रहो तो क्या ब्रस्ट करता है कि नहीं करता है ये बैलून? बिल्कुल करता है, बिल्कुल करता है। तो वो एक लिमिट है इसकी, उस प्रेशर को झेलने की लिमिट है एक, जिसको ये बैलून अगर कर गया विदस्टैंड तो ये इस शेप में रहेगा, नहीं तो बिखर जाएगा, बिखर जाएगा मतलब हवा बाहर निकल जाएगी। Similar is the case with the water.
Similar is the case with the water. दोनों में डिफरेंस ये है कि यहाँ पे बैलून क्लियर कट नजर आ रहा है, वहाँ पे वो बैलून वाला स्ट्रक्चर मुझे नजर नहीं आ रहा। जिस तरह से बैलून एक स्ट्रेच्ड मेम्ब्रेन है, उसी तरह से यहाँ पे भी एक इनविजिबल स्ट्रेच्ड मेम्ब्रेन है जो मुझे दिखाई दे नहीं रही, और उसी के कारण ये कीड़ा भी इसके ऊपर चल पा रहा है, उसी के कारण ये स्फेरिकल शेप भी लेता है। और मैं अभी आपके साथ ये सब फिनोमिना को बड़ी डिटेल में डिस्कस करूँगा और आपने इसको बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड करना है। अब यही फिनोमिना है सरफेस टेंशन, जिसकी वजह से दो और फिनोमिना हम आगे जाके पढ़ेंगे, इस वीडियो में नहीं कवर होंगे, वो आगे जाके पढ़ेंगे। दो फिनोमिना कौन-कौन से? कैपिलैरिटी उस फिनोमिना का नाम है जिसकी वजह से सरफेस टेंशन ही उसका रीजन है, ठीक है। क्या ये दिया अपने आप जलता है, अपने आप इसको जो इसका ऑयल है ये ऊपर चढ़ता जाता है और ये जलता जाता है, अपने आप ऑयल खत्म हो जाता है जो नीचे पड़ा हुआ, वो ऊपर कैसे चढ़ा? क्योंकि देखो ये आपकी विक है, बत्ती, इसको आग लगी है यहां, तेल पड़ा है यहां, और बार-बार ये तेल ऊपर चढ़ेगा तो ये, ये, ये जलेगा ना, इसको चाहिए ना इल्यूमिनेशन के लिए कुछ फ्यूल, तो वो तब जलेगा। तो यहां से अपने आप ये चढ़ता है और हम देखते भी हैं कि थोड़ी देर के बाद ये ऑयल खत्म हो जाता है। तो इसलिए इस फिनोमिना को जब स्टडी करना है हमने, इसको कहते हैं capillarity. And this capillarity is also based on the concept of surface tension, mind it. Similar is the condition with the plants and trees, कि इसकी रूट्स अंदर हैं, इस तक भी पानी ऊपर ऊपर तक जाता है, इसकी हर लीव्स तक, ठीक है। वो कैसे जाता है? This is also action of capillarity, this is also action of capillarity which we will study later on. And but the important part is this capillary action, this capillarity is also based on the phenomena surface tension we are going to discuss in this video. मैंने अभी आपको सिर्फ कुछ नहीं बताया सरफेस टेंशन के बारे में, सिर्फ मैंने ये बताया कि भाई कुछ ऐसा गड़बड़ है जिसकी वजह से ये सब हो रहा है और उसको मुझे स्टडी करना इंपॉर्टेंट है। जैसे कैपिलैरिटी भी अजीबोगरीब फिनोमिना है कि ग्रेविटी को डिफाई करके तेल ऊपर कैसे चढ़ गया, प्लांट्स के केस में या ट्रीज के केस में पानी ऊपर कैसे चढ़ गया रूट्स के थ्रू, ग्रेविटी डिफाई हुई ना, ठीक है। उसके बाद ये बग कैसे चल गया, जब ये फ्लोट कर नहीं रहा तो फिर ये, ये, ये चल कैसे गया, ये ड्रॉप हमेशा स्फेरिकल ही क्यों बनता है। तो ये सब फिनोमिना को जब लोगों ने देखा तो कहा भाई कुछ तो गड़बड़ है, लेट्स स्टडी इट. तो लेट्स स्टडी इट, तो जब स्टडी किया गया तो अब देखो किस तरह से किया, वो भी मैं आपको दिखाता हूं। ये देखो, यहां देखते हैं, ये, ये एक कंटेनर है जिसके अंदर क्या पड़ा हुआ है, जिसके अंदर वाटर पड़ा है। और वाटर जो पड़ा हुआ है, वाटर ले लो, कोई भी लिक्विड ले लो, हम किसी भी लिक्विड की बात कर रहे हैं, मैं बार बार वाटर बोलता हूं क्योंकि हम अपने अक्रॉस ज़्यादातर लिक्विड कौन सा देखते हैं, वाटर ही देखते हैं, इसलिए मेरे मुंह से वाटर निकलता है। But when I say water it is applicable for every fluid, ठीक है। तो अब देखो यहां पे क्या देखने को मिल रहा है कि इसके अंदर का जो ये वाला मॉलिक्यूल है, मॉलिक्यूलर लेवल पे स्टडी कर रहे हैं, और एक सरफेस पे जो मॉलिक्यूल है, इन दोनों में डिफरेंस क्या है। जितने भी मटेरियल्स आप दुनिया में देखते हो ना, उन सब में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस होती हैं। अब इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस की अगर मैं बात करूँगा तो जो बिल्कुल सेंटर में यहाँ पे आपका मॉलिक्यूल है, इसको फोर्स यहाँ से भी लग रही होगी, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है ये भी, ठीक है, यहाँ से भी लग रही होगी, यहाँ से भी लग रही, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस, दो मॉलिक्यूल्स के आपस की बीच में आपस की फोर्सेस, तो ये इस पे फोर्स ऐसी लग रही होगी, लेकिन जो सरफेस पे है उस पे फोर्स सिर्फ नीचे की तरफ लग रही होगी, है या नहीं। और जो सरफेस की मैं बात कर रहा हूं ना, ये बड़ा इंटरेस्टिंग फिनोमिना है, सरफेस को लेके घबराना नहीं है आप। सरफेस जो होता है ना, ये कुछ मॉलिक्यूल्स, दो तीन मॉलिक्यूल्स की लेयर होती है, तो जो आपको नेकेड आई से नजर आ सकता है मॉलिक्यूल इतना छोटा, तो नेकेड आई से आप फिल्म नहीं बता सकते कि कितनी पतली फिल्म है ऊपर। मैं आपको रेंज बता देता हूं, ten raise to power minus nine metre की होती है। Ten raise to power minus nine मतलब हुआ ten raise to power minus three micrometre. Micro मतलब होता है ten raise to power minus six, या आप इस तरह से लिख लो ten raise to power minus, ten raise to power minus six M M. Ten raise to power minus six M M का मतलब समझते हो? मैं बताता हूं। एक एम एम के दस लाख टुकड़े करो तो एक ten raise to power minus six M M हुआ। एक एम एम देखा ना स्केल पे, एक एम एम के दस लाख टुकड़े करो, दस लाख होता है वन मिलियन, और उसी को बोलते हैं माइक्रो, याद रखना आप, ठीक है। तो अगर उसका मिलियंथ पार्ट लो तो उसको बोलेंगे हम, तो इतनी सरफेस की फिल्म की बात चल रही है जो नेकेड आई से आपको नहीं दिखाई देगी। इसकी और एक और सिंपल एग्जांपल बताता हूं आपको सरफेस टेंशन की। आप सोप बबल्स के साथ बहुत खेला होगा आपने, हंड्रेड परसेंट सबने खेला होगा। सोप बबल्स के साथ मिलते भी है मार्केट में, वो बैलून वाला जो बेचने आता है तो उसके पास भी वो सोप बबल्स की वो छोटी सी रहती है, दस बीस रुपए की देता है वो, उसके बीच में सोप बबल में डालो वो एक वो देखता है, देखा होगा आपने फिनोमिना, सोप बबल के बीच में इस तरह का, इस तरह का स्ट्रक्चर होता है, इसको डालो सोप बबल के बीच में तो यहाँ फिल्म बन जाती है सोप की, इसके ऊपर जब फिल्म बन जाती है फिर उसको, उसको आप जब ब्लो करते हो तो ब्लो करते हो तो स्फेरिकल बबल्स, सोप बबल्स हवा में बहुत सारे फैल जाते हैं, और वो हमेशा स्फेरिकल शेप के होते हैं, ये भी आपने नोट किया है, परफेक्ट स्फेरिकल होते हैं, मस्त तभी दिखाई देते हैं वो एकदम, ठीक है। वो क्यों मस्त स्फेरिकल दिखाई दे रहे हैं? क्योंकि उसका एमजी बड़ा कम है ना, तो उसको वो फ्लैटन कर नहीं पाता, क्योंकि कितना वेट होगा उसका, नेग्लिजिबल ही नेग्लिजिबल स्मॉल होगा। लेकिन उसमें जो इंपॉर्टेंट बात आपको बता रहा हूं ना, जो सोप बबल आप उड़ता हुआ दिखाई देता है ना आपको इस तरह का परफेक्ट स्फीयर, आप बताओ कितने सरफेस हैं? दो सरफेस हैं। आप बोलोगे सर इतनी पतली लेयर, ये एक सरफेस, नो, ये पतली आपको आंख से दिखाई दे रही है। अगर इस, इसके लेवल पे बात करो अगर आप, तो कितनी, कि, कितना मोटा है ये? बहुत मोटा होगा। इसके, इसके, इसके रिस्पेक्ट में ये कितना मोटा है। हर चीज कम ज्यादा हमेशा किसी के रिस्पेक्ट में होती है, ये बात हमेशा याद रखनी है। कोई भी आपको कुछ भी बात बोल दे ना, कोई आपको इतना ही बोल दे मेरे पास, मेरे पास बहुत पैसा है, ठीक है, कितना पैसा भाई, किसी के रिस्पेक्ट में बात करो ना। आपके कंपैरिजन में बात हो रही है, मोहल्ले के कंपैरिजन में बात हो रही है, इंडिया के कंपैरिजन में बात हो रही है, अंबानीज के साथ रिलेट कर रहे हैं या वर्ल्ड के साथ रिलेट कर रहे हैं, मतलब वो बात करनी पड़ेगी भाई किसके, किस, किस कंपैरिजन क्या है।
कि कोई अमीर है कोई गरीब, ये मतलब ये, ये जितनी भी बातें हैं ना सब, ग्रेटर लेस, ये सब रिलेटिव वर्ड्स होते हैं। क्या, क्या वन एम एम छोटी अमाउंट है या ज्यादा, ज्यादा, अ, लेंथ है? अरे भाई पहले बताओ, इसके रिस्पेक्ट में बात करोगे तो वन एम एम भयंकर बड़ा हो गया। वन एम एम इससे, इससे, इससे एक लाख गुना, दस लाख गुना बड़ा है एक एम एम, जो कि बहुत छोटा है, जो मुझे नेकेड आई के लिए कुछ भी नहीं है। अब जैसे इसकी फिल्म है, ये फिल्म मान लो होगी कोई, मैं बताता हूं आपको, हाफ एम एम, हाफ से भी one by ten M M ले लो, तब भी वो कितना बड़ा हुआ, इससे बहुत बड़ा हुआ। अगर वन बाई टेन भी ले लो, चलो one by ten M M, one by ten M M ले लूं अगर ये फिल्म, ठीक है, one by ten M M ले लूं तो आप मुझे बताओ, अगर मैं वन बाई टेन भी ले लूं तो वो इससे कितनी बड़ी हुई, एक लाख गुना बड़ी हुई। वो दस लाख मैंने वन एम एम बोला था, वन बाई टेन कितना बड़ा हुआ, ये तो मैथमेटिक्स है। अब ये भी सब इसमें भी गड़बड़ करोगे तो फिर गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या कह रहा हूं मैं कि ये जो सोप बबल बना था, इसके यहाँ पे भी एयर है, इसके इधर भी एयर है, इसलिए यहाँ दो सरफेस बनते हैं। आप ध्यान देना प्लीज, एक इस बाहर वाली लेयर के साथ, एक अंदर वाली लेयर के साथ। मतलब ये सोप बबल अगर माइक्रोस्कोपिक लेवल पे देखा जाए, अगर ये सोप बबल माइक्रोस्कोपिक लेवल पे देखा जाए तो ये एक्चुअली, एक्चुअली, एक्चुअली बहुत मोटा है। मॉलिक्यूल्स के रिस्पेक्ट में अगर बात की जाए तो ये बहुत मोटा है। समझ रहे हो बात को? यही बात आपसे बात करनी है मुझे, ये भी एक कंफ्यूजन थी बहुत लोगों को, ठीक है, कि ये सोप बबल ऐसा है तो अंदर का जो सरफेस बना मॉलिक्यूलर लेवल पे वो ऐसा बना, इतना सा, और बाहर इतना बना इधर, तो दो सरफेस बने हैं वहां। जो सोप बबल की पतली सी लेयर जिसको जस्ट तुम कभी टच भी कर देते हो तो फट जाती है वो एकदम, ठीक है, वो तुम्हें कितनी पतली है, कितनी पतली है, लेकिन वो कितनी पतली होने के बावजूद भी जब मैं सरफेस टेंशन की बात कर रहा हूं, मैं सरफेस की बात कर रहा हूं, तो उस समय वो बहुत मोटी है। जब मैं सरफेस की बात कर रहा हूं तो वही सोप फिल्म जो तुम्हें पतली, मैं तुम्हें बता रहा हूं ना, कोई भी चीज लेस देन ग्रेटर देन कभी नहीं बोलना जब तक तुम्हें कोई वो ये ना बताए किसके रिस्पेक्ट में बात हो रही है, किसके रिस्पेक्ट में। कैसे बोलोगे आप, कैसे बोलोगे बताओ? अब मैं बोलूं मेरे घर से ये स्कूल दूर है या पास है, किसके रिस्पेक्ट में बात कर रहे हो भाई? रिस्पेक्ट तो बताओ, किसके रिस्पेक्ट में बात कर रहे हो बताओ। सन बहुत बड़ा है, सन बहुत बड़ा है, अच्छा मुझे बहुत बड़ा होता है सन, जब प्लैनेट्स के साथ बात होती है तो बहुत बड़ा है, बाकी स्टार्स के साथ बात करोगे तो कई स्टार से बहुत छोटा है, इससे भयंकर भयंकर बड़े स्टार्स और भी हैं। समझ आई बात? तो इसलिए हमेशा रिस्पेक्ट में बात होगी। ये मैं इतनी बात आपको समझा रहा हूं कि वन एम एम कोई आपसे बोले, कोई आज के बाद बोले वन एम एम बता यार ज्यादा लेंथ है या कम लेंथ है, आपने बोलना रिस्पेक्ट बताओ भाई, किसके रिस्पेक्ट। जब मॉलिक्यूलर थ्योरी की बात कर रहे हो, मॉलिक्यूलर रेंज की बात कर रहे हो, तो बहुत बड़ा है वन एम एम, बहुत बड़ा है। मैंने बताया आपको कितना बड़ा है, ten raise to power minus nine metre की सरफेस होती है एक दो मॉलिक्यूल्स की लेयर। वही मैं आपको यहां पे दिखा रहा हूं, मैं वापस आता हूं जहां मैं पढ़ रहा था।
कि ये जो आपका, जो आपको ये सरफेस नजर आता है यहाँ पे, ये वाला, ठीक है, यहाँ पे जो मॉलिक्यूल्स हैं भाई, एक दो, ये जैसे मैंने ऊपर यहाँ बनाए हैं तीन मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है, ये जो ऊपर वाले मॉलिक्यूल्स हैं इनके ऊपर कुछ फिनोमिना डिफरेंट है, बाकियों का सबका फिनोमिना सेम है। बिल्कुल बाकियों के सबके ऊपर जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स लग रही है उस, उन सबका नेट अल्टीमेटली जीरो है। तो इसलिए वो बंदा जब यहां, यहां पे कोई, देखो कोई भी बॉडी, एक बात याद रखना, वो हमेशा मिनिमम एनर्जी पोजीशन में रहना चाहती है। कोई भी दुनिया की चीज होगी, जब आप पेन को ऊपर उठाते हो तो वो हमेशा नीचे जाने की कोशिश क्यों करता है? क्योंकि तुमने उसकी पोटेंशियल एनर्जी को बढ़ा दिया, जब तुमने उसको ऊपर लिया अब वो जाना कहां चाहता है? नीचे ग्राउंड पे। तो हमेशा जो भी चीज होगी वो हमेशा मिनिमम एनर्जी पोजीशन में रहना चाहती है। The most stable position उसके लिए तब होती है जब मिनिमम एनर्जी पोजीशन में होती है। तो यहां पे अगर मैं एनर्जीज की बात करूं, अगर मैं एनर्जीज की बात करूं तो इस मॉलिक्यूल को बाहर निकालना आसान है या इस मॉलिक्यूल को बाहर निकालना आसान है? देखो इस तरह से बात करते हैं, इसको बाइंडिंग एनर्जी बोलते हैं, ठीक है, बाइंडिंग एनर्जी, इसको बाइंड किया हुआ है इसके मॉलिक्यूल्स ने। इसको बाहर निकालना कंपैरेटिवली डिफिकल्ट है अंदर वाले को, और इसको निकालना कंपैरेटिवली आसान है क्योंकि इसके ऊपर जो फोर्स है वो चारों तरफ से नहीं है, वो सिर्फ नीचे की तरफ से है। इसलिए मैं बोलूंगा कि ऊपर वाले सरफेस के ऊपर, ऊपर वाले सरफेस पे जो, जो आपकी, अ, ये है, जो आपकी पोटेंशियल एनर्जी है, जो पोटेंशियल एनर्जी है वो ज्यादा है इन कंपैरिजन टू जो बीच वाला है। इसीलिए जो आपके जो मॉलिक्यूल्स, जो आपके मॉलिक्यूल सरफेस के ऊपर रहते हैं यहां, वो हमेशा यहां रहना पसंद नहीं करते। पहली बात तो ये समझनी है इसमें, दो तीन बातें इंपॉर्टेंट हैं इसमें। पहली बात आपको ये बता रहा हूं कि यहां वो रहना पसंद नहीं करते, वो कहां जाना चाहते हैं, वो जाना चाहते हैं नीचे, वो जाना चाहते हैं क्योंकि वो भी मिनिमम एनर्जी पोजीशन में रहना पसंद करते हैं, वो भी मिनिमम एनर्जी पोजीशन में रहना पसंद करते हैं, इसलिए वो यहां पे रहना पसंद नहीं करते। वैसे भी आप देख सकते हो उनके ऊपर फोर्स लग रही है, ये मैंने यहां पे बनाया है। अब यहां पे बनाने के बाद ये जब देख रहे हो आप, तो जब इनके ऊपर नीचे की तरफ फोर्स लगेगी ना, तो अल्टीमेटली होता क्या है कि ये जो ऊपर वाली लेयर के मॉलिक्यूल्स हैं ना, ये थोड़ा अपने आप को कंप्रेस कर लेते हैं, कर नहीं लेते, हो जाते हैं फोर्स की वजह से। जो मैंने आपको बताया यहां नेट फोर्स है, यहां नेट फोर्स नहीं है, ठीक है। और ये इन्होंने कंप्रेस कर लिया, और इसीलिए, इसीलिए अब ये इ-, इस ऊपर वाली लेयर की डेंसिटी भी बढ़ गई, और इसकी डेंसिटी बढ़ने के वजह से ये जो ची-, ये जो, ये जो ऊपर वाली लेयर मैंने अभी बनाई, ये इससे डिफरेंट है। इससे डिफरेंट होने की वजह से it is like a membrane, it is like a membrane. Membrane हो गया जैसे किसी ने बड़ी जोर से स्ट्रेच करके एक रबर की शीट खींची हुई है, जैसे आपको बैलून का स्ट्रक्चर बताया, that is also a membrane, पतली सी, पतली सी जैसे बैलून का होता है मटेरियल, पतला सा रबर का, और कितना भी स्ट्रेच किया जा सकता है, वो तो ज़्यादा स्ट्रेच किया जा सकता है, यहाँ पे इतनी स्ट्रेच इसकी, इसकी, इसकी भी वैल्यूज़ हैं, हर एक जगह डिफरेंट है। मरकरी की सरफेस टेंशन बड़ी हाई होती है, आपने मरकरी कभी गिरती देखी हो, अगर थर्मोमीटर टूटा हो ना घर में कभी, ठीक है, थर्मोमीटर टूटे ना तो वो जो मरकरी के ड्रॉप होते हैं वो भाग जाते हैं एकदम, ठीक है, वो छोटे छोटे होते हैं और हमेशा स्फेरिकल होते हैं, हंड्रेड परसेंट स्फेरिकल होते हैं। अभी स्फेरिकल का रीजन आपको बताया नहीं कि स्फेरिकल क्यों होते हैं, पहले तो अभी सिर्फ इतनी बात बताई कि सरफेस पे कुछ डिफरेंट है, उस डिफरेंट की वजह से पहली बात ये कि सरफेस के मॉलिक्यूल्स की एनर्जी जो है वो कंपैरेटिवली अंदर के मॉलिक्यूल्स से ज़्यादा है, इसलिए वहां पे मॉलिक्यूल्स रहना पसंद नहीं करेंगे, वहां पे कम से कम मॉलिक्यूल रहना पसंद करेंगे, और जो होंगे भी वो भी थोड़े टाइटली पैक्ड हो जाएंगे फोर्स की वजह से, और टाइटली पैक्ड होने की वजह से वहां सरफेस के ऊपर डेंसिटी कंपैरेटिवली ज़्यादा होगी, और डेंसिटी कंपैरेटिवली ज़्यादा होने की वजह से they act like a membrane, they act like a membrane, और, और इसीलिए, इसीलिए क्या होगा, इसीलिए सबसे पहली बात कि ये बग चल पाया, इसकी रीज़न हमने बता दिया इसके थ्रू कि इसकी थोड़ी डेंसिटी ज़्यादा होने की वजह से ये एक मेम्ब्रेन की तरह एक्ट करता है तो ये ऊपर चल पाता है, पहली बात ये। लेकिन स्फेरिकल का रीज़न आपको नहीं बताया। स्फेरिकल का रीज़न ये है कि जो भी ये सरफेस है ना इसका, यहाँ पे कम से कम मॉलिक्यूल रहना चाहते हैं, इसका मतलब जो लिक्विड है उसका सरफेस एरिया कम से कम रख, जो भी लिक्विड होगा वो अपना सरफेस एरिया कम से कम रखना चाहेगा। और हमें मालूम है, याद रखना मैथमेटिक्स की बात जिसको नहीं मालूम होगी, of the given volume surface area of the sphere is minimum. अगर मतलब मेरे को कोई एक वॉल्यूम दे दे और उसका मैं क्यूब भी बना सकता हूं, कोई भी दे दे, कुछ भी दे दे, उसका मैं क्यूब भी बना सकता हूं, उसका मैं कोन भी बना सकता हूं, ठीक है, उसका मैं सिलेंडर भी बना सकता हूं, उसका मैं स्फीयर भी बना सकता हूं। मेरे को किसी ने कुछ वॉल्यूम दिया था, उसका मैंने ये चार स्ट्रक्चर बना लिए समहाउ, ठीक है। और जब चारों का तुम सरफेस एरिया कैलकुलेट करोगे तो स्फीयर का मिनिमम, चारों का वॉल्यूम बराबर है, वॉल्यूम चारों का बराबर है, ये चारों मैंने फिगर बनाई, वॉल्यूम चारों का बराबर है, लेकिन sphere has the minimum surface area. याद रख लो, आप कैलकुलेट करने नहीं बैठ जाना, ठीक है, कैलकुलेट भी हो सकता है ये सब कुछ, लेकिन अभी नहीं मुझे जरूरत है इस टॉपिक के लिए। अभी मैं ये बात याद भी रख सकता हूं, क्या कहा मैंने, of the given volume sphere has the minimum surface area, इसलिए हर लिक्विड पसंद करेगा कि वो किस मोड में रहे, किस में रहना चाहता है, वो अपने आप को किस में रखना चाहता है। अब फिर एक्सटर्नल फोर्सेस और र-, रह, लग जाती हैं, इसलिए वो वहां रह नहीं पाता, क्योंकि उसकी कैपेबिलिटी से ऊपर ज़्यादा जब एमजी लग जाएगी, उसकी सरफेस टेंशन को खत्म कर देगी, तो फिर कैसे चलेगा काम। अब तुम कहोगे भाई ये बग चल पाता है इसके ऊपर, मैं क्यों नहीं चल पाता? तुम कैसे चलोगे भाई, तुम उसकी सरफेस टेंशन की एक वैल्यू है, उसकी सरफेस टेंशन की एक वैल्यू है, बग चल पाएगा क्योंकि उसका एमजी कम है, तुम्हारा एमजी भयंकर है, तो तुम कैसे चलोगे उसके ऊपर? तो इसलिए ये बातों को समझना है। तो अब देखो इसके आगे, अब हम समझते हैं थोड़ा थ्योरेटिकली, ठीक है।
ये देखो यहाँ पे ये मेम्ब्रेन भी दिखाई है मैंने यहाँ पे, आप देख सकते हो ये सब। ये देखो यहाँ ये डेंसिटी बढ़ गई यहाँ पे। अब देखो कुछ नहीं, सब चीज़ें वही हैं, ठीक है। अब देखो ये आ गया थ्योरेटिकली लिखा हुआ है, वही जो बातें जो मैंने अभी आपको बताई, ये आपको सारा ये ये वाली थियरी मैंने आपको समझा दी है जो यहाँ लिखी है, ये वाली सारी थियरी मैंने बता दी है, ठीक है, ये सारी थियरी बता दी है, ये आप अच्छे से इसको पढ़ लो, ठीक है। Molecular theory of surface tension, ये क्वेश्चन आ सकता है पेपर में दो मार्क के लिए या तीन मार्क के लिए, तो ये आपको उसमें मॉलिक्यूलर थियरी में ये डायग्राम एक्सपेक्टेड है, ये डायग्राम बनाओगे और ये थियरी आप अपने अपनी लैंग्वेज में लिखनी है, इसको कोई रट्टा नहीं मारना शुरू कर देना, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे देखो, अब सरफेस टेंशन की कैलकुलेशन भी करना चाहते हो, भाई वैल्यू है कितनी सरफेस टेंशन की, जो तुम वैल्यू कैलकुलेट करना चाहते हो कि तुम देखना चाहते हो कि सरफेस टेंशन है कितनी, किस मटेरियल की कितनी है, वो कैलकुलेट करना है। तो कैलकुलेट करने के लिए आप इस डायग्राम पे फोकस करना जरा, <coughs> सॉरी, आप देखना हमने इस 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 लिक्विड के ऊपर, जो भी लिक्विड है इसके ऊपर देख रहे हो आप थ्री में बड़े अच्छे से डायग्राम बनाई है, आप भी प्रैक्टिस करो ये सब बनाने की। तो ये एक लाइन ड्रॉ की है ऑफ लेंथ एल, एक लाइन इमेजिनरी ड्रॉ की है, इमेजिनरी लिक्विड के ऊपर लाइन कैसे ड्रॉ करोगे, इमेजिनरी एक लाइन ड्रॉ की। जब ये लाइन ड्रॉ की तो आपको मालूम है ये स्ट्रेच्ड मेम्ब्रेन है, तो यहाँ से यहाँ से हर जगह से ये फोर्स फील करेगा। तो जो सरफेस टेंशन की वैल्यू है ना, और ये जो फोर्स है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसकी होगी, लेंथ के ऑब्वियसली। देखो जितनी ज़्यादा लेंथ होगी उतनी ज़्यादा फोर्सेज लगेंगी, है ना, सरफेस के ऊपर बनाई है तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू, और इस इक्वल टू क्या आ जाता है, sigma. Sigma is a surface tension, sigma is equal to क्या हो गया, surface tension is equal to F by L. आप डायरेक्ट ये भी बोल सकते थे कि सरफेस टेंशन की वैल्यू किसके बराबर आएगी, फोर्स जितनी ये फील की इस लेंथ ने डिवाइडेड बाय क्या, एल। इसीलिए सरफेस टेंशन को बोलते हैं न्यूटन पर मीटर, इसका इसके यूनिट होंगे। डायमेंशन आपको सिखाए थे, याद होंगे आपको, सरफेस टेंशन हम तब बात भी करते थे। This is not a tension जो हम लोग पढ़ते हैं, वो जो टेंशन है वो न्यूटन में होती है, ये टेंशन अलग है। This is particularly for fluids and this is called, वो टेंशन नहीं है जो हम स्ट्रिंग्स में पढ़ते थे, वो नहीं है ये, ठीक है। ये भी आप रीड करोगे आपको सब समझ आएगा, कोई चीज़ नहीं पता चलेगी तो हम ज़रूर डिस्कस करेंगे। सरफेस टेंशन की यहाँ डेफिनेशन लिखी है, वो आपको वर्ड टू वर्ड याद होनी चाहिए। Surface tension is the property by the virtue of which by the virtue of which the surface, the free surface of the of a liquid at rest behaves like a elastic stretched membrane tending to contract. दो बातें, एक तो stretched membrane and tending to contract, ये दोनों चीजें इंपॉर्टेंट हैं। टेंडिंग टू कॉन्ट्रैक्ट की वजह से स्फेरिकल शेप लेती है, हर एक हर एक जो लिक्विड का ड्रॉप होगा वो स्फेरिकल शेप लेता है। हमेशा लिक्विड हर किस शेप में रहना पसंद करेगा, वो अगर खुद उस पर छोड़ दो तो वो किस पे रहना पसंद करेगा, सरफेस। इसीलिए रेन ड्रॉप्स भी जो आते हैं वो हमेशा स्फेरिकल आते हैं, हमेशा स्फेरिकल आते हैं। वो वो उसकी शेप जो चेंज होती, आपको इस तरह की शेप दिखाई देती है ना, है वो स्फीयर ऐसे आ रहा है, लेकिन वो थोड़ा सा इसकी ऐसी शेप हो जाती है क्योंकि और भी फोर्सेस पिक्चर में हैं, आपकी viscosity of the air picture में है, आपका एयर फ्रिक्शन पिक्चर में है, आपका एमजी पिक्चर में है। अगर वो सब कुछ ना हो तो वो बिल्कुल गोल शेप होगी इन लिक्विड ड्रॉप्स की जो मैं बात कर रहा हूँ आपके साथ। ये टेंडिंग टू कॉन्ट्रैक्ट की वजह से, टेंडिंग टू कॉन्ट्रैक्ट क्यों बताया, उसका एनर्जी का फिनोमिना बताया कि सरफेस के ऊपर कोई ड्रॉप रहना पसंद नहीं करता, वो हमेशा नीचे ही जाना पसंद करता है, इसलिए वो ऐसा है। तो सरफेस के ऊपर जो पोटेंशियल एनर्जी है उसकी वैल्यू ज़्यादा होती है इन कंपैरिजन टू अंदर वालों के, ठीक है, अंदर वालों की ज़्यादा होती है। तो आपने इस बात को समझना है। अब यहाँ से हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये कैलकुलेट किया हुआ है, ये सब आप पढ़ो। ये सरफेस टेंशन की एक और डेफिनेशन दी है, ठीक है। Is measured, कैसे मेजर किया जाता है, as a force acting per unit length, ये बताया मैंने आपको, ये बताया, इसको अच्छे से पढ़ लो। ये कुछ इसकी डिमॉन्स्ट्रेशंस हैं। ये अगर अगर आप ना बड़े आराम से एक पतली सी नीडल लो, जैसे पिन टाइप नीडल लो, और उसको, उसको आप वाटर के ऊपर बड़े आराम से रख दो। एक नीडल लो और नीडल को कहाँ रख दो, वाटर के ऊपर रख दो, तो वो उसके ऊपर ठहर जाती है। जबकि वो नीडल डूब, डूबने वाली चीज़ है, आपको मालूम है कि लोहा तो बिल्कुल मज़े से डूब जाता है पानी के अंदर, लेकिन वो डूबेगा नहीं। वो, वो, वो एक्चुअली फ्लोट भी नहीं कर रहा, don't say float कर रहा है, वो इसके ऊपर ठहर जाता है, वो इसके ऊपर इसकी वजह से ठहर जाता है। अगर ये एक्सपेरिमेंट आप करो, आप, आप यही चीज़ ब्लेड के साथ भी कर सकते हो। जो नॉर्मल ब्लेड होते थे ना पहले, जो ब्लेड होता है, ब्लेड का पता ही है आपको, तो ब्लेड जो होगा वो ब्लेड अगर इसके सरफेस के ऊपर रखो तो वो भी ठहर जाता है, और ये लेकिन बड़े प्यार से रखना पड़ेगा, अगर आपने टेढ़ा टूढ़ा रखा तो फिर नहीं चलेगा। आप इस तरह, इस तरह की चीज़ें देख सकते हो। अ, मेरे को वो पिक्चर अभी मैंने, मेरे को याद नहीं रहा लगाने का यहाँ पे। आप किसी भी इंटरनेट पे देखोगे needle suspended on surface tension on needle लिख दोगे ना तो आपको वो पिक्चर दिख जाएगी, ठीक है। तो ये नीडल है, इसके ऊपर बता रहा है कि फोर्सेस, ये फोर्स सरफेस टेंशन की एफ, ये एफ, इसका नेट ये ऊपर की तरफ, वेट इसका जो था थोड़ा बहुत वो इधर, लेकिन वो इसको बैलेंस कर देता है। ये फोर्सेस कौन सी हैं, ये सरफेस टेंशन के कारण फोर्सेस हैं, ठीक है। फिर ये फिनोमिना है क्या कि जब आप, अ, ये ड्रॉप ये करते हो, ब्रश को डिप करते हो वाटर के अंदर, तो जब बाहर निकालते हो तो बिल्कुल कॉन्ट्रैक्ट कर जाता है, देख रहे हो क्यों? क्योंकि वाटर कॉन्ट्रैक्ट करता है, ये इसके ये, ये ब्रिसल्स नहीं करते, ये, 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 ये खुद कॉन्ट्रैक्ट कर जाता है क्योंकि वो कम से कम सरफेस एरिया लेना चाहता है, इसलिए जब ब्रश है उसके बाहर से निकालते हो तो इस तरह। ऐसे जब आप कभी, अ, नहा के भी बाहर निकलते हो तो आपके बाल जो है बिल्कुल चिपके हुए क्यों होते हैं, उसका भी रीज़न यही है। ये देखो मैंने बताया था आपको, मैं पहले ही आपसे डिस्कस कर रहा था कि मैं एक ऐसी एग्जांपल दूंगा आपको जिसमें आपको बताऊंगा कि, अ, हम ग्रेविटी को ख़त्म कर देते हैं। क्या करते हैं हम एक्चुअली, हम एक ऑलिव ऑयल लेते हैं, ऑलिव ऑयल का ड्रॉप डालना है मैंने एक ऐसे सोल्यूशन में, वाटर और अल्कोहल, एक्चुअली वाटर का ना, वाटर की डेंसिटी ऑलिव ऑयल से ज़्यादा होती है। अब लेकिन मैं वाटर की डेंसिटी कम करना चाहता हूँ, तो वाटर की डेंसिटी को कम करने के लिए ना, वाटर की डेंसिटी को कम करने के लिए हम उसके बीच में अल्कोहल डालते हैं। तो अल्कोहल जब डालेंगे उसके बीच में तो उसकी डेंसिटी जो है वो ऑलिव ऑयल के बिल्कुल बराबर कर देंगे, ठीक है। वो अब मेजर करने के लिए आपको इंस्ट्रूमेंट चाहिए होंगे, बट आपने ये एक्सपेरिमेंट किया जाता है ये वाला, ठीक है। इसमें क्या किया कि ऑलिव ऑयल की डेंसिटी और वाटर की डेंसिटी को बराबर करने के लिए आपने वाटर में क्या डाला, अल्कोहल डाली। मैं आपको ये बता रहा था मॉस्किटोज़ की एग्जाम्पल भी मैं वहाँ पर मैं भूल गया। मैं आपको छोटी सी बात एक और बता देता हूँ इसके साथ ही, इसको इस पर मैं एक्सपेरिमेंट पर बाद में आता हूँ। क्या कि जब जो मॉलिक्यूल जो आपके मॉस्किटोज हैं ना, वो सरफेस के ऊपर क्यों क्यों ब्रीड कर पाते हैं और क्यों ठहर पाते हैं, reason is surface tension of the water. If you want to reduce the surface tension of the water and people do this कि अब कहीं ना कहीं आपको पानी रखना पड़ेगा, लेकिन आपकी ज़रूरत है, आपका कुछ ऐसा कंडीशन है, आप उसके बीच में वो लोग ना क्या डाल देते हैं, कैरोसिन ऑयल डाल देते हैं। कैरोसिन ऑयल डालने से उसकी सरफेस टेंशन कम हो जाती है, सरफेस टेंशन कम हो जाती है, इसलिए फिर उसके ऊपर वो जो मॉस्किटोज़ हैं वो ठहर नहीं पाते। ये भी एक रीज़न है। फिर दूसरी रीज़न एक और बताता हूँ, वाटर के साथ, अकेले वाटर के साथ जब आप कपड़े धोते हो तो वो उसका डर्ट बाहर नहीं निकाल पाते, ठीक है, डर्ट बाहर नहीं निकाल पाते। लेकिन जैसे ही आप क्या करते हो, आप सोप सोल्यूशन डालते हो तो सर सोप सोल्यूशन डालने से उसकी सरफेस टेंशन कम हो जाती है। सरफेस टेंशन कम होने के कारण वो जो मेम्ब्रेन तरह तरह का स्ट्रक्चर था वो वो हल्का पड़ गया और अब अब जो वाटर है वो हर कोने में घुस जाता है, ठीक है, हर कोने में घुस जाता है और वहाँ से वो डर्ट के साथ मिक्स करके उसको बाहर निकाल देता है। तो यहाँ पे इसलिए ये भी सरफेस टेंशन का ही फिनोमिना की बात है। आपको सिर्फ आइडिया होना चाहिए, कोई बड़ी डिटेल आपको ज़रूरत नहीं है इसके अंदर, जितनी मैं बात कर रहा हूँ इतनी this is enough. अब मैंने क्या बोला, ये ऑलिव ऑयल जब इसमें डाला ना तो इसकी डेंसिटी बराबर है। तो ऑलिव ऑयल जब आप इसके बीच में डालते हो ना, जब डेंसिटी एक ऐसे मटेरियल के बीच में जिसकी डेंसिटी बिल्कुल ऑलिव ऑयल के बराबर है, वो कैसे होती है वो भी इसने बताया, ठीक है। तो ऑलिव ऑयल, अब डेंसिटी बराबर करने का कारण क्या था? कारण ये था कि जब आप ऑलिव ऑयल का ड्रॉप डालते हो ना, उसकी, उसके ऊपर एक बॉयंट फोर्स लगेगी जो मैंने आपके साथ लास्ट वीडियो में डिस्कस की थी। और बॉयंट फोर्स कितनी होती है, जितना ये वाटर डिस्प्लेस करेगा उसका वेट, और जब डेंसिटी अगर ऑलिव ऑयल की और इस वाटर जो मैंने अभी अल्कोहल के साथ बनाया उसकी डेंसिटी बराबर है, तो इसका मतलब बिल्कुल बराबर फोर्स लगेगी जो इसको, इसके एमजी को कैंसिल कर देगी। एमजी और ये बॉयंट फोर्स जो ऊपर लगी ना, ये बिल्कुल एक दूसरे के बराबर होंगी और ये बिल्कुल इस समय मतलब under the action of gravity नहीं है। ग्रेविटेशनल फोर्स जो इसकी वजह से लग रही थी उसको आपने बॉयंट फोर्स से ख़त्म किया, कैसे किया वो आपको समझाया मैंने। और फिर जब ये ड्रॉप इसके बीच में रहा तो ये बिल्कुल कैसा रहा, बिल्कुल स्फेरिकल शेप का रहा, बिल्कुल स्फेरिकल, क्योंकि यहाँ पे बिल्कुल स्फेरिकल, हंड्रेड परसेंट स्फेरिकल आपको डे टू डे लाइफ में देखने को क्यों नहीं मिलता, क्योंकि ग्रेविटी को कैसे करोगे खत्म आप, तो इसलिए ग्रेविटी के होने की वजह से वो थोड़ा सा फ्लैट हो जाते हैं, जैसे मैंने अभी ड्रॉप्स भी दिखाए आपको पीछे, ठीक है। तो ये छोटी सी बात थी जो आपसे बताई। इसके आगे सरफेस एनर्जी, सरफेस एनर्जी एक छोटा सा टॉपिक है आपका, इसी से रिलेटेड क्या कि अब ये देखो मैं इसको रीड कर देता हूँ।
ये रीड कर देता हूं, क्या एक्स्ट्रा एनर्जी, मैं पूरा पढ़ता हूं, देखो, the, the free surface of a liquid possesses minimum area due to surface tension. To increase the surface area, अगर मैं उसका सरफेस एरिया जबरदस्ती बढ़ाने की कोशिश करूं, ठीक है, the molecules have to be brought from interior to the surface, मुझे अंदर से बाहर की तरफ लाने पड़ेंगे जहां वो आना पसंद नहीं करते। Work has to be done against the forces of attraction, आपको फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन के अगेंस्ट काम करना पड़ेगा, ठीक है। This work is stored in the form of potential energy at the surface of the, of the surface of the, at the energy of the molecules on the surface. So the molecules at the surface have extra energy compared, ये तो मैंने पहले भी बात की आपके साथ। The extra energy possessed by the molecules of the surface film of a unit area compared to the molecules in the interior is called surface energy. जो एक्स्ट्रा एनर्जी उनके पास है उसको हम सरफेस एनर्जी बोलते हैं। This is equal to the work done. अब इसको कैलकुलेट करने के लिए हम लोग ना ये लैंग्वेज यूज करते हैं जो यहाँ लिखी है, क्या, it is equal to the work done, क्या किसके बराबर है, in increasing the area of the surface film per unit by a unit amount. मतलब अगर यूनिट अमाउंट से मुझे उसके सरफेस एरिया को इंक्रीज करना है, work done upon increase in surface area. आप अगर आप, अब आप बोलोगे सरफेस एरिया इंक्रीज कैसे करें, अब मेरे दिमाग में होता है यार ग्लास के अंदर पानी पड़ा हुआ है उसके सरफेस को इंक्रीज कैसे करोगे यार तुम, ठीक है, कैसे करोगे मैं बताता हूँ, मैं बताता हूँ, देखो, और ये इंपॉर्टेंट है रिलेशन बिटवीन, इसको अच्छे से लिख के रखना है आपने, ठीक है। मेरे को नोट से बेटर लगा यहाँ पे, इसलिए मैंने यहाँ से आपको बताया और आप यहीं से पढ़ोगे इसको, ठीक है। कंसिडर, अब हम क्या करते हैं मैं आपको बताता हूँ। एक रेक्टेंग, एक पतली सी वायर का ना हम ऐसा रेक्टेंगुलर फ्रेम बनाते हैं, ऐसा पतली सी वायर ली और उसका ऐसा फ्रेम बना दिया, बना सकते हो कि नहीं। और उसके ऊपर एक ऐसी मैंने एक ऐसी लेंथ और लगाई जो इसके ऊपर मूव कर सकती है। अब कैसे कर सकती है उस पर दिमाग मत लगाओ, ठीक है, कैसे भी करके आपने एक ऐसी चीज बनाई जो इसके ऊपर चल सकती थी, ठीक है, चल दी, ठीक है जी, ठीक, चल दी। अब क्या किया आपने, अब आपने इसके, इस, इसको डाला सोप सोल्यूशन के बीच में। आप जैसे ही इसको सोप सोल्यूशन के बीच में डालोगे ना, ये, ये जो लेंथ है ना, ये पहले अगर यहां होगी ना, ये अपने आप को कॉन्ट्रैक्ट करके ना यहां लाने की कोशिश करती है अंदर की तरफ, वो लगेगी। मैंने बोला ना सरफेस कम से कम रहना चाहता है। और इस सोप फिल्म के कितने सरफेस हैं, दो हैं, एक, एक इस तरफ जो आपकी तरफ है और एक पीछे की तरफ भी है, इसके पीछे की तरफ भी है, दो हैं। बताया ना, ये आपको लग रहा बड़ा पतला है ये, लेकिन मैंने आपको बोला ना जब माइक्रोस्कोपिक लेवल पे देखो तो ये इतना मोटा फिल्म है जो इसके ऊपर सरफेस बनी है। यहाँ पे भी एयर के साथ ये कॉन्टैक्ट में है, यहाँ पे भी एयर के साथ कॉन्टैक्ट में है, इसलिए दो सरफेसेस बने हैं, ठीक है। इसीलिए मैंने लिखा है यहाँ पे F is equal to two sigma L, ठीक है। और यहाँ पे अब मैंने एक छोटी सी फोर्स लगाई, ठीक है, यहाँ पे देखो मैंने फोर्स लगाई और फोर्स लगा के इसको यहाँ पे लाया, ठीक है। उसके साथ ही ये कैलकुलेशंस की हैं। अब कितना काम करना पड़ा वो हमने कैलकुलेट करना है। आपको मालूम है वर्क डन किसके बराबर होता है, फोर्स इंटू डिस्टेंस। तो कितना डिस्टेंस चले आप, एक्स, फोर्स कितनी लगी मैंने बताया आपको टू सिग्मा एल, टू लगेगी, टू सिग्मा भी बताया आपको। तो यहां से आपको क्या मिल गया, two L X. Increase in surface area, ठीक है, sorry, increase in surface area, तुमने सरफेस एरिया कितना बढ़ाया, देखो सरफेस एरिया कितना बढ़ाया देख लो, ये एल लेंथ, ये एक्स, तो एल इंटू एक्स क्या हुआ, एरिया, इस रेक्टेंगल का एरिया, तो इतना आपने एरिया बढ़ा दिया, ठीक है, तो ये आपका बढ़ गया। और यहाँ से अल्टीमेटली ये आप कैलकुलेशन कर ली और यहाँ पे फिर वर्क डन आपने कैलकुलेट किया और it comes out to be sigma, यानी कि सरफेस एनर्जी किसके बराबर आती है, सरफेस टेंशन के। न्यूमेरिकली they are equal. इसको रीड कर लेना, कोई डिफिकल्टी आएगी तो हम डिस्कस करेंगे। Thank you very much.